हाय, इस video में हम समझेंगे ज़ीरो बेस BUDGETING। देखिए नाम से स्पष्ट है कि जो बेस होगा BUDGETING का, जो बेस होगा वो कहाँ से होगा, जीरो से होगा। It means what, जो हम बजट स्टार्ट करेंगे तो उसका जो इनिशियल जो वैल्यू होगा वो जीरो से स्टार्ट करेंगे हम। It means what, जैसे कि हमने जो लाइन आइटम BUDGETING इसमें क्या किया था, इसमें क्या समझा था कि हम क्या कर रहे थे, उसमें जो पिछले साल का जो भी जो बजट था उसको भी हम कंसीडर कर रहे थे। लेकिन जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल, जैसे जो पिछले साल हमने किसी हेल्थ, हेल्थ मतलब हेल्थ मिनिस्ट्री को, हेल्थ मिनिस्ट्री को अगर 100 करोड़ रुपए दिया था, अलाउट किया था हेल्थ मिनिस्ट्री को, तो अभी इस साल, इस साल इस बजट में हम उसको क्या करते, 1000 करोड़ मतलब 1200 करोड़ हम उसको अलाउड करते, ठीक है। इस टाइप से हमने क्या किया था, इसमें एड ऑन किया था, ठीक है। तो इसमें जो है जीरो बेस्ड BUDGETING में ये जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है, इंक्रीमेंटलिज्म, ये जो कॉन्सेप्ट है मेनली जो कि यूज किया जाता है लाइन आइटम BUDGETING में, तो ये यहाँ पे यूज नहीं किया जाता है। जो भी होगा अगर as per the requirement, as per the health ministry requirement उनको प्रायोरिटी दी जाएगी, जो भी मतलब जो भी रिक्वायरमेंट के बेस पे प्रायोरिटी दी जाएगी और उस बेस पे बजट बनाया जाएगा एकदम जीरो से। अभी इस साल जो भी एज पर द रिक्वायरमेंट क्या होगा, उसको जो अमाउंट है वो अलाउड किया जाएगा। So that is mainly the zero based BUDGETING। जो भी हम बजट बनाएंगे उसमें पिछले साल का जो बजट है उसको कंसीडर नहीं करेंगे, उससे हम कोई भी इस कोई भी लिंक नहीं बनाएंगे कि इस साल मतलब पिछले साल हमने इस मिनिस्ट्री को इतना अमाउंट दिया था, अभी इस साल इतना देंगे, नॉट, ऐसे नहीं। हम क्या करेंगे, जो भी है as per the requirement of the ministry और बजट जितना है हमारे पास, जो, जो कि मेनली जो भी अमाउंट ऑफ बजट हमारे पास अवेलेबल है, फिर जितना अमाउंट ऑफ मनी हमारे पास अवेलेबल है उसके हिसाब से हम फिर बजट बनाएंगे as per the priority, as per the requirement के बेस पे। तो उसको बोला जाता है मेनली जीरो बेस्ड BUDGETING। तो ये जो टेक्निक है ये सबसे पहले डेवलप हुई थी नाइनटीन सेवेंटीज़ के अंदर। और इसमें क्या होता है मेनली, इस टेक्निक के अंदर क्या होता है, जो प्रोग्राम्स होते हैं, जो भी प्रोग्राम्स होते हैं इसको, इसको जस्टिफाई करना होता है। जो भी मिनिस्ट्री इस प्रोग्राम को लेके आती है बजट के अंदर कि हमें इस प्रोग्राम के लिए हमें क्या करना है, इतना अमाउंट चाहिए, तो उसको जस्टिफाई करना होगा। उसके बाद जस्टिफाई करने के बाद उसको क्या मिलेगा, अप्रूवल मिलेगा। तो जो ऐप, जो भी अप्रूवल मिलेगा, अप्रूवल वो एवरी ईयर उसको लेना पड़ेगा, हर साल लेना पड़ेगा इसको जब भी बजट बनाया जाएगा। तो इसको ये लेटेस्ट टेक्निक टेक्नोलॉजी है जो कि मेनली नाइनटीन सेवेंटीज़ में डेवलप हुई थी। इसको पहले जो एडॉप्ट किया गया था वो by the United State of America द्वारा एडॉप्ट किया गया था उनके फिस्कल ईयर में, फाइनेंस ईयर में, जो कि मेनली 1973 में इसको एडॉप्ट किया गया था।
और ये जो है ये मेनली क्या है, इन्होंने फिर उसके बाद, इसके बाद यूएसए ने 1977 में अपने पूरे जो फेडरल गवर्नमेंट है, throughout the federal government इसको एक्सेप्ट किया था। ये जो zero base, zero budget, zero base budgeting जो है ये क्या है, एक रैपिड हेडवे, मतलब ये एक आगे चलने, मतलब एक रैपिडली आगे चलने वाला बजट है, ये इम्प्रूवमेंट वाला बजट है। ओके, तो इसमें क्या होता है, मेनली जो रिसोर्सेस होती है, रिसोर्सेज जो भी है उसको अलाउ किया जाता है, अलोकेट किया जाता है अलग-अलग एजेंसीज को on the basis of their justification के बेस पे। तो उनकी जो भी पॉलिसी होगी वो कंटिन्यू रहेगी या टर्मिनेट की जाएगी, ये भी डिटरमाइन किया जाता है थ्रू देयर जस्टिफिकेशन। और इसमें जो है मेनली जीरो बेस BUDGETING में मेनली क्या है, मेनली पर्पस देखा जाता है कि उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, उस पॉलिसी का ऑब्जेक्टिव के तरफ ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, ना कि बस कन्वेंशनली हम उसको इतना करोड़ रुपए दे रहे हैं तो अभी भी इसको हम इतना करोड़ रुपए देंगे, नो लाइक that, मतलब इस टाइप से यहाँ पे नहीं होगा। इसमें as per the requirement, as per the objective इसको क्या किया जाएगा, अमाउंट अलाउड किया जाएगा जो भी मिनिस्ट्री है उसको। तो ये मेनली होता है जीरो बेस्ड BUDGETING में। तो ये जो अनकन्वेंशनल जो तरीका था तो उसको ये क्या करता है, टोटली इसको, इसको चैलेंज करता है और as per the need of the programme उसको फंडिंग लेवल देता है, मतलब कितनी फंडिंग देना है ये सभी इसमें फंडिंग लेवल के हिसाब, मतलब as per the requirement programme की जरूरत क्या है, नीड क्या है, उसके लेवल से ये फंडिंग देता है। कौन, zero base, zero base budgeting. तो ये रिजेक्ट करता है जो इंक्रीमेंटलिज्म है ना, जो मेनली जो कन्वेंशनल मॉडल था उसको, मतलब कन्वेंशनल मॉडल में जो यूज कर रहे थे, जो भी कन्वेंशनल मॉडल था, मतलब जो मेनली जो लाइन आइटम BUDGETING में हम यूज़ करते थे, जिसमें इंक्रीमेंटलिज्म यूज़ करते थे, तो इस प्रिंसिपल को ये रिजेक्ट करता है। ये क्या है, टोटली ये अनकन्वेंशनल है, मतलब ये अभी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है मेनली। तो इसके अंदर ये जो जीरो बेस जो BUDGETING है इसमें मेनली तीन ऑपरेशन होते हैं। जैसे सबसे पहले तो आइडेंटिफाई करता है जो भी उनके पास हेड, जो भी डिपार्टमेंट के हेड है, इन्होंने जो भी प्रोजेक्ट किया है उसको आइडेंटिफाई करता है। उसके बाद क्या करता है, एनालाइज करता है, फिर उसको एज पर द रिक्वायरमेंट उसको प्रायोरिटी देता है, रैंकिंग देता है कि इनका रिक्वायरमेंट ये है तो क्या ये इसका जो ऑब्जेक्टिव के साथ इन्होंने जो रिक्वायरमेंट बताया अपना जस्टिफिकेशन के साथ, क्या इसके लिए इतना अमाउंट सफिशिएंट है, क्या वो हो पाएगा, अगर होगा तो क्या ज़रूरत है इसकी, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, उसके हिसाब से फिर इसको प्रायोरिटी दी जाएगी और इस हिसाब से फिर उसको फंड अलाउड किया जाएगा। इस हिसाब से ये जो zero base, zero base budgeting है ये काम करता है।
तो इसमें क्या होता है, जो डिपार्टमेंट हेड होते हैं उनको जो भी इनकी रिक्वायरमेंट होती है उसको डिफेंड करना होता है, तो उसके बाद उनको फंडिंग दी जाती है हर साल। इसीलिए ये क्या है, ये हर साल उनको मतलब अपना जो रिक्वायरमेंट है उनको बताना होता है। तो इससे क्या इम्पेक्ट पड़ता है, इसमें ये जो सर्विस डिलीवरी है, जो भी प्रोग्राम की जो सर्विस डिलीवरी है, ये क्या होती हो जाती है, अच्छी हो जाती है, क्योंकि इससे इफिशियंसी बढ़ती है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इसमें क्या होता है, जो फंड होता है वो वो अलाउड किया जाता है एज पर द प्रायोरिटी, जो प्रायोरिटी होती है उसके हिसाब से फंड अलाउ किया जाता है। और मान लीजिए अगर किसी चीज़ में अगर फंड हम कन्वेंशनली अगर कुछ फंड दे रहे, ओके, अगर उसमें अभी रिक्वायरमेंट नहीं है तो उसको कट किया जाता है, और अगर ज़रूरत है तो उसको उसमें फंड इंक्रीज़ किया जाता है। इस टाइप से, मतलब ये इंक्रीज़ किया जाता है का मतलब पुराने से ज़्यादा ऐसे नहीं, एज पर द रिक्वायरमेंट उसको फंड दिया जाता है मेनली। ये होता है जीरो बेस BUDGETING में। अगर मान लीजिए किसी किसी चीज़ में अगर फंड दिया गया है और उसमें रिक्वायरमेंट नहीं है तो फंड को कट किया जाता है, और अगर रिक्वायरमेंट है तो फंड को बढ़ाया जाता है। इस तरीके से जीरो बेस BUDGETING काम करता है। तो मेनली जीरो बेस BUDGETING जो है ये क्या कि कहाँ पे मेनली ये काम आता है, जहाँ पे जो बजट है, बजट कॉस्ट जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। मतलब हमारे पास लिमिटेड बजट है, अभी उसको हमें इफिशिएंटली यूज़ करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम जो भी हमारे पास डिमांड आएगी बजट के लिए उसको as per the justification of the department हम उसको फंड क्या करेंगे, अलाउड करेंगे, प्रायोरिटी सेट करेंगे। जो भी प्रायोरिटी होगी उसको उस प्रायोरिटी के हिसाब से हम क्या करेंगे, बजट उनको देंगे। तो ये मेनली होता है जीरो बेस BUDGETING में। अभी हम देखते हैं उसके एडवांटेजेस क्या क्या है। ये जो जीरो बेस BUDGETING है उसके एडवांटेजेस क्या क्या है। सबसे पहला तो ये जो इफिशिएंटली अलाउ अलोकेशन करता है रिसोर्स का, क्योंकि वो प्रायोरिटी सेट करता है, तो प्रायोरिटी सेट करता है as per the need and as per the benefit के हिसाब से। तो सबसे पहला एडवांटेज ये है कि ये जो भी रिसोर्सेज अलोकेट करता है वो, वो इफिशिएंटली करता है। देन ये क्या है, कॉस्ट इफेक्टिव वेज को ये क्या करता है, इम्प्रूव करता है, कि क्योंकि ये इफिशिएंटली के बेस पे ये अलोकेट जो भी रिसोर्स है, जो भी अमाउंट है जो बजट के अंदर उसको अलाउड करता है। तो इसका मतलब ये कि ये कॉस्ट इफेक्टिव वे इम्प्रूव करता है। और दूसरी चीज़ ये जो भी इन्फ्लेटेड बजट होता है उसको ये डिटेक्ट करता है। मतलब ये कि अगर किसी चीज़ में हम पैसा दे रहे तो क्या इसमें ज़रूरत है, अगर नहीं है तो उसको कट कर दो, दैट इज़ इन्फ्लेटेड बजट। मतलब अनवांटेड मनी जो है किसी भी चीज़ में नहीं जाना चाहिए।
जिससे जिससे क्या हो जाएगा, जो अमाउंट है, जो बजट के अंदर का जो पैसा है वो क्या हो जाएगा, जो जिसमें लगना चाहिए उसमें नहीं लगेगा फिर। इसीलिए ये क्या करता है, जो भी इन्फ्लेटेड, जो भी ज़रूरत नहीं है फिर भी उसमें हम पैसा दे रहे हैं उसको डिटेक्ट करता है। ये हमें बताता है कि नहीं यहाँ पे ज़रूरत नहीं है पैसा देने के लिए, पैसा देने का। उसके बाद ये क्या, ये सबसे ज़्यादा जो यूज़फुल होता है ये सर्विस डिपार्टमेंट में यूज़फुल होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई आउटपुट नहीं है तो हम कोई भी उसकी जो नीड है, मतलब मेनली उसकी जो इफिशियंसी है उसको हम देख नहीं सकते, तो ये सर्विस डिपार्टमेंट में यूज़फुल हो जाता है। और ये मोटिवेट करता है, बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है जो डिपार्टमेंट होते हैं, क्योंकि उनके पास क्या हो जाती है, टोटल रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है डिसीजन मेकिंग की, पावर आ जाती है, क्योंकि अमाउंट दे दिया जाता है। अभी उनको मेनली उनका गोल जो भी ऑब्जेक्टिव है पॉलिसी का, जिसके लिए अमाउंट दिया गया है उसको बस अचीव करना है, दैट्स इट. तो एक टाइप का उनको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी जाती है इन द डिसीजन मेकिंग में। तो इसीलिए ये भी एक टाइप का एडवांटेज है, जिससे क्या हो जाएगा कि जो जिस चीज़ के लिए अमाउंट दिया गया वो ऑब्जेक्टिव फुलफिल हो जाएगा। उसके बाद ये इसमें क्या होता है, कम्युनिकेशन और coordination, okay, with in government में क्या बढ़ाता है, ये बढ़ा देता है जो कम्युनिकेशन है। क्योंकि क्या है होता है इसमें, अगर उस ऑब्जेक्टिव को अचीव नहीं किया जाएगा तो फिर अमाउंट नहीं दिया जाएगा। मतलब ये कि जिस पर्पज़ के लिए, जिस ऑब्जेक्टिव को हासिल करने के लिए ये जो अमाउंट दिया जा रहा है तो उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी आ जाती है, जो डिपार्टमेंटल हेड है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है। तो इसीलिए वो क्या करता है, सभी के साथ कम्युनिकेशन करता है, कोऑर्डिनेट करता है उस पर्पज़ को सॉल्व करने के लिए, क्योंकि वो स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन में स्पेसिफिक पर्पज़ के लिए वो अमाउंट दिया गया है उस ऑब्जेक्टिव को हासिल करने के लिए। अगर वो हासिल नहीं होता तो नेक्स्ट ईयर उसको अमाउंट नहीं मिलेगा। इसीलिए ये इस, ये ऑर्गेनाइजेशन विद इन द ऑर्गेनाइजेशन एक कोऑर्डिनेशन पैदा करता है, क्योंकि अगर कोऑर्डिनेशन अच्छा रहेगा विद इन ऑर्गेनाइजेशन तो क्या हो जाएगा, अमाउंट मतलब जो भी है ऑब्जेक्टिव वो हासिल हो पाएगा। तो जो भी वेस्टेज होता है अमाउंट या जो भी एब्सोल्यूट ऑपरेशंस होते हैं उसको आइडेंटिफाई करता है ये मेनली, ठीक है। So these all are the mainly advantage of the zero based budgeting. अभी हम देखेंगे डिसएडवांटेजेस क्या क्या है इसके, जीरो बेस्ड BUDGETING के डिसएडवांटेजेस क्या क्या है। सबसे पहला तो ये difficult to define decision unit. हमें सबसे पहले तो जो डिसीजन लिए जाते हैं उसको ही आइडेंटिफाई करने में हमें डिफिकल्टी आ जाती है, तो जिससे क्या हो जाता है, टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। और दूसरी चीज़ इसमें क्या है, हमें हर बार क्या होता है, जस्टिफाई देना होता है। जब अमाउंट हमें चाहिए होता है, किसी भी डिपार्टमेंट को अगर अमाउंट चाहिए होता है उतना उस बजट के अंदर, तो उसको जस्टिफाई करना होता है कि हमें इतना अमाउंट किस लिए चाहिए। इससे क्या हो जाता है, जो आर एन डी डिपार्टमेंट होता है वो जस्टिफाई नहीं कर पाता है, लेकिन जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होता है वो क्या कर पाता है, उसका बेनिफिट ले लेता है। तो ये एक डिसएडवांटेजेस हो गया इसका। उसके बाद जो भी इसमें मेनली किसका रोल आ जाता है, मैनेजर्स का रोल आता है इसमें, क्योंकि इसमें टॉप लेवल से मेनली उसका जो ऑब्जेक्टिव है वो देखा जाता है कि वो ऑब्जेक्टिव फुलफिल हुआ है कि नहीं। इसलिए इसमें मैनेजर्स को ट्रेनिंग देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी वो मैनेज कर पाएँगे और जो पॉलिसी का जो ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव कर पाएँगे। तो इसीलिए यहाँ पे मैनेजर को ट्रेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। हर बार मैनेजर को ट्रेन करना है, क्योंकि हर बार क्या होता है उनको जस्टिफाई करना होता है इस तरीके से। देन इसमें क्या है ना, बहुत ज़्यादा मैनेजर की ज़रूरत पड़ जाती है। इस इस जीरो बेस्ड BUDGETING में मोर मैनेजर इन्वॉल्व हो जाते हैं इस प्रोसेस के अंदर। तो इसीलिए क्या हो जाता है, बहुत डिफिकल्ट हो जाता है एडमिनिस्टर और एडमिनिस्टर करने के लिए और कम्युनिकेट करने के लिए, क्योंकि मैनेजर मैनेजर होते हैं इसमें, बहुत ज़्यादा मैनेजर इसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो फिर क्या होता है, मैनेजर ज़्यादा इन्वॉल्व होने के कारण इसको एडमिनिस्टर करना और कम्युनिकेशन करना डिफिकल्ट हो जाता है। तो ये मेनली थे डिसएडवांटेजेस। सबसे पहला डिसएडवांटेज क्या है कि जो डिसीजन हम लेंगे वो एक मतलब जो भी डिसीजन लेंगे तो कौन सा डिसीजन लेंगे उसको ही डिफाइन करना एक डिफिकल्ट टास्क बन जाता है जीरो बेस्ड BUDGETING में। तो इसमें टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। उसके बाद हर बार डिसीजन जस्टिफाई करना होता है हमें, जब भी हर साल जब बजट आएगा तो हर बार हमें जस्टिफाई करना कि इस काम के लिए ये ऑब्जेक्टिव हासिल करने के लिए हमें इतना अमाउंट चाहिए। तो ये आर एन डी के लिए बहुत डिफिकल्ट टास्क बन जाता है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट इसका फ़ायदा ले लेता है क्योंकि वो ऑलरेडी बेनिफिट दिखा देता है। फिर इसमें बहुत ज़्यादा ट्रेन मैन पावर की ज़रूरत पड़ती है और इसमें एडमिनिस्टर करना और कम्युनिकेट करना विद इन दी मतलब क्योंकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मैनेजर यूज़ होते हैं तो इसलिए उनके बीच में एड, उनको एडमिनिस्टर करना और उनके साथ कम्युनिकेट करना डिफिकल्ट हो जाता है। So this all are the mainly disadvantages of the zero based BUDGETING. और हमने जो एडवांटेजेस देखा, क्या क्या एडवांटेजेस देखा मेनली, देखिए सबसे पहला तो ये जो अलोकेशन करेंगे हम रिसोर्स का वो इफिशिएंटली कर सकते हैं, क्योंकि मेनली हम नीड और बेनिफिट के बेस पे कर रहे हैं। उसके बाद ये क्या है, मेनली कॉस्ट इफेक्टिव वे से हम इसमें एडमिनिस्टर कर सकते हैं इसको, मतलब इसको मैनेज कर सकते हैं एज पर द कॉस्ट और उसका कितना इफेक्ट आया है इसको हम इम्प्रूव कर सकते हैं। देन हम डिटेक्ट कर सकते हैं कि जो, जो भी इन्फ्लेटेड बजट है, जो हम बिना फालतू जो बजट अलाउड कर रहे हैं तो उसको भी हम डिटेक्ट कर सकते हैं। अगर कर रहे हैं तो उसको फिर हम एलिमिनेट कर देंगे। उसके बाद इसमें क्या हो जाता है, जो भी सर्विस डिपार्टमेंट है उसको इसका एडवांटेज मिल जाता है, क्योंकि इसमें कोई प्रोडक्शन तो है ही नहीं जो दिखा सकते कि हमारे इतना प्रोडक्शन हुआ है। देन ये क्या है, ये सेल्फ मोटिवेट करता है जो भी मैनेजर्स होते हैं, क्योंकि उनके पास पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है, पूरा पावर आ जाता है डिसीजन लेने का, क्योंकि उन्हें अल्टीमेटली पॉलिसी का ऑब्जेक्टिव हासिल करना है। और ये क्या कर देता है, कम्युनिकेशन और कोऑर्डिनेशन बढ़ा देता है विद इन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। उसके बाद ये क्या करता है, जो भी वेस्टेज मनी है और इस वेस्टेज मनी को आइडेंटिफाई करता है और इसको एक और एब्सोल्यूट ऑपरेशन को भी आइडेंटिफाई करता है। तो ये मेनली एडवांटेजेस हो गए किसके, जीरो बेस्ड BUDGETING के। और ये कहाँ पे मेनली यूज किया जाता है, जहाँ पे जो बजट कॉस्ट है ये बहुत ज़्यादा है, आउट ऑफ कंट्रोल है। तो ये था मेनली जीरो बेस्ड BUDGETING, जिसमें हमने मेनली जाना कि किस तरीके से ज़ीरो बेस्ड BUDGETING यूज़ किया जाता है और क्या-क्या इसके ऑपरेशनल एलिमेंट्स है। जैसे हमने देखा सबसे पहले आइडेंटिफाई करता है, फिर एनालाइज करता है, फिर रैंकिंग देता है, प्रायोरिटी के बेस पे ये काम करता है और हर बार ये, हर बार ये जीरो से शुरू होता है। किसी भी प्रोग्राम, ऐसे नहीं कि पिछले साल हमने इतना अमाउंट दिया था अभी इस साल इतना, ना, as per the objective of that policy, okay, efficiency, उसकी इफिशियंसी के बेस पे हम हर साल क्या करेंगे, उसमें अमाउंट अलाउड करेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, जो डिपार्टमेंट होगा वो हमेशा हर बार उसको जस्टिफाई करेगा कि हर इस साल हमें इस ऑब्जेक्टिव को हासिल करने के लिए इतना अमाउंट चाहिए। तो इस तरह से उसको हर साल जस्टिफाई करना होता है। तो इसीलिए, इसीलिए ये जो बजट, जो जीरो बेस BUDGETING है, ये कभी किसी सेंस में इसके कुछ एडवांटेजेस है तो किसी सेंस में डिसएडवांटेजेस है। तो इस तरह से हमने इसको कंप्लीटली जाना है जीरो बेस BUDGETING को। नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे next topic, that is gender, gender BUDGETING. Okay, so that's all for this video. Thank you, bye bye.